Hello students, हम लोग exercise 4.12 पर है और question number है 1 क्या करा A takes 10 days less than the time taken by B to finish a piece of work If both A and B together can finish the work in 12 days, find the time taken by B to finish the work यहाan question को समझेजे क्या करा A takes 10 days less than the time taken by B to finish a piece of work यहां कह रहा है कि A जो है 10 days less ले रहा है जितना काम को complete करने में B ले रहा है उससे अगर B X days लेगा तो आपका A क्या होगा X minus 10 days लेगा बात को समझे नहीं है आपर अगर यह दोनों एक साथ बिलकर काम को करते हैं तो यह 12 days में complete हो तो अकेला भी B जो है इस work को कितना दिन में complete कर देगा कितना दिन में finish कर देगा यहीं हमें निकालना है तो हम लोग हैं ले लेते हैं कि let the time taken by the time taken by be to finish the work क्या हो जाएगा हम लोग हैं पहले रहे हैं कि X days तो आपका A कितना दिन लेगा and and the time taken by the time taken by a to complete यह to finish to finish the work कि यह कितना टाइम लेगा तो X minus 10 days 10 days लेगा ना जी चलिए अब यहां थोड़ा question को समझ लेजे अगर आप किसी वर्क को टूड़े में complete करें तो वन डे में कितना वर्क होता है वान बाई टू हाफ ना work करेंगे और थरी दे में वर्क करें तो one day में कितना वर्क होगा one by three उसी तरह से अब यहां समझे अगर यहां पर अगर हम लोग बात करें एक ही तो ए यहां x-10 days ले रहा है work को complete करें पर यारी कि one day में work कितना होगा one by x-10 और उसी तरह से भी x days ले रहा है तो one day में उसका work कितना होगा one by x और दोनों जब एक साथ मिलकर काम करेंगे तो one day में work होगा इनका sum देख रहा है ना अच्छा one day में यह work हुआ दोनों मिलकर अगर करते हैं तो और टोटल टाइम लग रहा है 12 days तो one day में work कितना होगा one by 12 यह equal हो जागा ने इसके यह बोथ मिलकर कर रहे हैं यह भी बोथ मिलकर कर रहे है चलिए यहाँ लेते है एकस इंटू में एकस माइनस तेन इसमें से डिवाइट करेंगे कर जाएगा यह एकस जाके उपर मंटिप्लाइ करेगा इक्वार्टू में वन बाई ट्वल अब आगे देखिए इसके बाद क्या होता है 2x-10 और नीचे आपका हो जाएगा x स्कॉाइर माइनस का 10x एकुल टू में 1 बाइट वल क्रोस मंटिप्लाइ करते है x square minus 10x equal to 12 into 2x minus 10 x square minus 10x और इधार आपका क्या है 24x हो जाएगा और minus 120 इन दोनों को इधार लखे चले आते है x square minus 10x minus 24x plus 120 equal to 0 तो यहां देखिए क्या हो जाएगा x square minus 34x plus 120 equal to 0 अब factor करना होगा चले तो अब इसका factor करते हैं हम लोग यहां पर x square minus 30x minus 4x plus 120 equal to 0 x common करेंगे तो x minus 30 और यहां minus 4 common करेंगे तो x minus 30 दोनों bracket में same है x minus 30 common कर लेते हैं यहां पर x बच जाएगा है यहां minus 4 equal to 0 अलग अलग कर दो x minus 30 equal to 0 और यहां पर x minus 4 equal to 0 तो x का value यहां से 30 हो जाएगा और यहां x का value 4 हो जाएगा तो अगर आप x का value 4 लेंगे तो time taken by a to complete the work वो negative हो जाएगा if x equal to 4 then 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 time taken by time taken by a to complete to complete the work the work फिर फिनिश दा वर्क, विल बिकॉंप्स निगेटीव, निगेटीव आ जाएगा ना, यूगि x-10 था तो 4-10 कर गएगा तो निगेटीव नहीं आ जाएगा जी, बिल्कुल निगेटीव आ जाएगा है न जी, तो इसलिए हम लोग x का वैलू 30 लेंगे, तो therefore हम लोग यहां आपनिक सकता आपके, hence, hence, time taken by, time taken by, be, to complete the work, या to finish the work, to finish the work, finish the work, finish the work, equal to me क्या हो जाएगा, 30 days हो जाएगा, 30 days हो जाएगा, समझ गए, next question ने,